सो हेलो गाइस, तो इस वीकली current affairs वाले वीडियो में जुलाई महीने के फोर्थ वाले वीक का ये हमारा पहला वाला पार्ट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रश्न में आपको बताना है जुलाई 2022 में आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप 2022 में पदक तालिका में कौन सा देश टॉप पे रहा? तो आंसर होगा भारत। तो आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप 2022 ये कहाँ हुआ? साउथ कोरिया के चांगवोन में। भारत, इसमें भारत पांच गोल्ड, छह सिल्वर और चार ब्रोंज मेडल के साथ, यानी कि टोटल पंद्रह मेडल के साथ पदक तालिका में टॉप पे रहा। अच्छा, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? म्यूनिख जर्मनी में है, यह आप याद रखना। बढ़ते आगे, चलो बताओ अभी हाल ही में किसे अंतरराष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो आंसर होगा लैटन हैविट को। तो दो बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन और दुनिया के पूर्व नंबर वन खिलाड़ी लैटन हैविट को अंतरराष्ट्रीय हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। याद रखना ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। एक्चुअली में इन्हें 2021 में हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था, लेकिन तब कोविड नाइन्टीन के कारण प्रोग्राम नहीं हो पाया था और अब 2022 में किसी को भी हॉल ऑफ फेम में शामिल नहीं किया गया है, इसीलिए कार्यक्रम में अकेले उन्हें ही ये सम्मान मिला है। तो हॉल ऑफ फेम में जगह बनाने वाले वो ऑस्ट्रेलिया के चौंतीसवें थर्टी फोर्थ नंबर के खिलाड़ी हैं। टेनिस की बात है तो तीन ग्रैंड स्लैम आपको याद रखने हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन साल का पहला ग्रैंड स्लैम था, उसमें मेन सिंगल टाइटल जीता राफेल नडाल ने, वो स्पेन के प्लेयर हैं। वुमेन सिंगल टाइटल जीता है एशले बार्टी ने, वो ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर हैं और इसके बाद इन्होंने संन्यास ले लिया। दूसरा grand slam slam French Open था, इसमें मेन सिंगल टाइटल इन्होंने ही जीता है राफेल नडाल ने। Women single title Iga Swiatek ने जीता, वो पोलैंड की है। और फिर हुआ था विंबलडन ओपन, इसमें मेन सिंगल टाइटल नोवाक जोकोविच ने जीता, वो सर्बिया के हैं। और वुमेन सिंगल टाइटल जीता रबाकिना ने, ये कजाकिस्तान की है। और अब यूएस ओपन भी होता है। अच्छा ये बताओ कौन कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट पे होता है? तो पहला और आखिरी ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन होता है हार्ड कोर्ट पे। दूसरा वाला फ्रेंच ओपन ये क्ले कोर्ट पे होता है और विंबलडन ओपन होता है ग्रास कोर्ट पे। ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, चलो बताओ अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने करियर के पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए? तो आंसर होगा माइकल ब्रेसवेल। तो न्यूजीलैंड के हैं माइकल ब्रेसवेल और अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अपने करियर के पहले ओवर में हैट्रिक लेने वाले ये पहले क्रिकेटर बन गए हैं। उन्होंने आयरलैंड के खिलाफ ये कारनामा किया और वे पुरुष टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में हैट्रिक लेने वाले न्यूजीलैंड के तीसरे क्रिकेटर बन गए हैं। तो इनका नाम याद रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताओ 25 जुलाई 2022 से पहली Khelo India fencing women's league ये कहाँ पे शुरू हुई? तो आंसर होगा नई दिल्ली में।
तो पहली Khelo India fencing women's league है जो अभी 25 July 2022 से नई दिल्ली के ताल कटोरा इंडोर स्टेडियम में शुरू हुई। तो ये महिलाओं के लिए अपनी तरह की पहली राष्ट्रीय तलवारबाजी प्रतियोगिता है। चलो मुझे एक भारतीय फेंसिंग प्लेयर का नाम बताओ जिनका नाम अक्सर न्यूज़ में रहता है, तो उनका नाम है भवानी देवी। ये ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला फेंसर बनी थी, तो इनका तो नाम आपको याद रखना है। आपको याद है अभी खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा संस्करण हुआ था पंचकुला हरियाणा में, जिसका शुभंकर था धाकड़, उसमें टॉप पे हरियाणा था। और खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का भी दूसरा संस्करण हुआ था बंगलुरु में, जिसका शुभंकर मैस्कॉट वीरा था और उसमें टॉप पे रहा था बंगलुरु का जैन यूनिवर्सिटी। ये भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, अभी बीसीसीआई ने घरेलू क्रिकेट में किसके लिए एक नई ए प्लस श्रेणी शुरू की? तो आंसर होगा एम्पायरों के लिए। तो अभी बीसीसीआई ने क्रिकेट में अंपायरों के लिए एक नई ए प्लस श्रेणी को शुरू किया है। तो नितिन मेनन, जो कि वर्तमान में आईसीसी एलीट पैनल में एकमात्र भारतीय हैं, इनके साथ नौ अन्य अधिकारियों को ए प्लस श्रेणी में रखा गया। तो ए प्लस और ए श्रेणी के अंपायरों को प्रथम श्रेणी के खेल के लिए प्रतिदिन चालीस हजार रुपए का भुगतान किया जाएगा, जबकि बी और सी श्रेणी के अंपायरों को प्रतिदिन तीस हजार रुपए का भुगतान किया जाएगा। बीसीसीआई के अध्यक्ष आप जानते हो सौरव गांगुली हैं, सचिव हैं जय शाह। बढ़ते आगे। और हाँ गाइज, अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करके शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आप लोग जब सपोर्ट करते हो वीडियोस को, अगर आपको वीडियोस वाकई अच्छे लगते हो और अगर लगता है कि हाँ मेहनत हुई है, मेहनत अगर दिखती है, अभी मेरा हेडेक कर रहा है इसलिए शायद आवाज़ से भी पता लग रहा हो, अब ठीक है मौसम ही ऐसा चल रहा है, थोड़ा बहुत फीवर भी हो जाता है और वही कोल्ड वगैरह होकर के हेडेक वगैरह हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं इसको, मैंने कहा चलो करते हैं वरना फिर से पीछे रह जाएंगे। तो इतना कुछ करने के बावजूद अगर आप लोगों का सपोर्ट नहीं मिलता तो मन बड़ा दुखी हो जाता है। तो प्लीज़ सपोर्ट करें। आप लोग समझते हैं मेहनत क्या होती है, आप स्टूडेंट्स हैं, वीडियोस को लाइक करने के लिए बोलते हैं और अपने दोस्तों अपने ग्रुप्स में शेयर करने के लिए बोलते हैं, बस और क्या। उम्मीद करूंगा आप ज़रूर करेंगे। और क्विज़ वगैरह लगा लेना, आपकी प्रैक्टिस के लिए क्विज़ वगैरह भी बनाते हैं, आप ही के लिए बनाते हैं, आप ही लोग लगाओ। अगर वीडियो देख रहे हैं तो क्विज़ ज़रूर लगाएं। हर बंदा जो वीडियो देख रहा है मतलब वो पढ़ने के लिए आया है, तो प्लीज़ क्विज़ ज़रूर लगाएं, वरना ये चीज़ें आपको लंबे समय तक कैसे याद रहेगी। बार बार इतना लंबा रजिस्टर उठा के पढ़ोगे नहीं, क्विज़ लगाओगे तो आपकी प्रैक्टिस वैसी ही होएगी जैसी एग्जाम में आपको करनी है। एग्जाम में भी प्रश्न दिखेगा, ऑप्शन दिखेंगे, क्विज में भी तो यही हो रहा है। जैसी लड़ाई आपको फाइनल में लड़नी है उसी लड़ाई की प्रैक्टिस अभी से करनी पड़ेगी, तभी आप उसके हैबिचुअल हो पाओगे। तो क्विज बना दी गई है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, crack exam एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में French Grand Prix Formula One race किसने जीत लिया? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन ने। और मैक्स वर्स्टैपन अब तो याद हो गया होगा ना किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं, तो रेड बुल के ये ड्राइवर हैं और इन्होंने अभी French Open Grand Prix Formula One race का खिताब जीत लिया। ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
अच्छा, July 2022 में नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? तो आंसर होगा रजत पदक, सिल्वर मेडल। नीरज चोपड़ा आप जानते हो हरियाणा के एथलीट है, इनका संबंध भाला फेंक से है, जेवलिन थ्रोवर है और अभी इन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में सिल्वर जीता। एक प्रश्न यह आएगा कि ये वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ पे हो रही थी? अमेरिका में, अमेरिका के यूजीन में। कौन से नंबर की थी? अठारहवें नंबर की थी। इसमें नीरज चोपड़ा ने सिल्वर जीता है 88.13 मीटर दूर भाला फेंक करके। और इस तरह से इस चैंपियनशिप में ये पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय और पहले पुरुष ट्रैक और फील्ड एथलीट बन गए हैं, क्योंकि इनसे पहले एक लॉन्ग जंपर है हमारी अंजू बॉबी जॉर्ज, उन्होंने 2003 में ब्रोंज जीता था। अच्छा, सिल्वर तो नीरज चोपड़ा ने जीता, फिर गोल्ड किसने जीता? एंडरसन पीटर्स ने जीता, वो ग्रेनेडा के हैं, 90.54 मीटर दूर भाला फेंक करके। आपको याद है टोक्यो ओलंपिक में नीरज चोपड़ा गोल्ड जीत के लाए थे, सबको याद होगा। कितनी दूर भाला फेंका था वो याद है क्या? 87.58 मीटर दूर। और अभी कुछ दिन पहले स्टॉकहोम में जो डायमंड लीग हुआ था उसमें 89.94 मीटर दूर भाला फेंक करके नेशनल रिकॉर्ड बनाया था इन्होंने। अच्छा, एक और जेवेलियन थ्रोवर का नाम याद रखना आप, देवेंद्र झाझरिया का। अभी पद्म भूषण से उनको सम्मानित किया गया, एकमात्र पैरा एथलीट है वो पद्म भूषण से सम्मानित होने वाले, राजस्थान से हैं वो। और नीरज चोपड़ा को कौन सा पद्म पुरस्कार मिला अभी? पद्मश्री मिला है। साथ में अब आप लोग ये बताएंगे वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2025 वाले और 2023 वाले ये कहाँ पर होंगे? बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी स्विस ओपन 2022 का खिताब किसने जीता? कैस्पर रूड ने जीता है। तो नॉर्वे के टेनिस प्लेयर हैं कैस्पर रूड, जिन्होंने अभी स्विस ओपन 2022 का खिताब जीत लिया। इसमें उन्होंने इटली के मोटेओ बेरेटिनी को हराया। कैस्पर रूड ये इनका नवा एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल खिताब है और इससे पहले इसी साल इन्होंने ब्यूनर्स ओपन और जेनेवा ओपन टाइटल भी जीता है। तो नाम याद रखना कैस्पर रूड। बढ़ते आगे। अच्छा, July 2022 में उनहत्तरवीं सिक्सटी नाइन्थ नंबर की पुरुष सीनियर नेशनल कबड्डी चैंपियनशिप 2022 को किसने जीता? तो आंसर होगा भारतीय रेलवे ने। तो अभी 21 से लेकर 24 जुलाई तक इस उनहत्तरवीं पुरुष सीनियर नेशनल कबड्डी चैंपियनशिप 2022 का आयोजन हुआ हरियाणा के चरखी दादरी में। तो इसे भारतीय रेलवे ने जीता है महाराष्ट्र को हराकर, और ये भारतीय रेलवे की लगातार चौथी जीत है। अच्छा, वैसे कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं? तो बताया था दोनों टीम में सात सात प्लेयर होते हैं। और अभी प्रो कबड्डी लीग का आठवां संस्करण हुआ था इस साल, जिसको दबंग दिल्ली ने जीता था पटना पायरेट्स को हरा करके, वो भी याद रखना। बढ़ते आगे।
इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं July 2022 में किसे केरल के सर्वोच्च फिल्म पुरस्कार जिसे कहते हैं जैसी डैनियल अवार्ड इससे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा केपी कुमारन को। तो मलयालम फिल्म निर्माता हैं केपी कुमारन, जिनको केरल के सर्वोच्च फिल्म पुरस्कार जेसी डैनियल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्होंने मलयालम फिल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए ये पुरस्कार जीता है। इसमें उन्हें पांच लाख रुपए का नकद पुरस्कार मिला। बात करें केपी कुमारन की तो इन्होंने 1975 में अतिथि के साथ निर्देशन की शुरुआत की और 1989 में फिल्म रुगमिनी के लिए मलयालम में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता था। तो इनका नाम आप याद रखेंगे। बढ़ते आगे फिर बताइए July 2022 में किस संस्थान ने सरदार पटेल उत्कृष्ट आईसीएआर संस्थान पुरस्कार 2021 प्राप्त किया? तो आंसर होगा राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी। तो अभी राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी यानी कि National Academy of Agricultural Research Management, इसने सरदार पटेल उत्कृष्ट आईसीएआर संस्थान पुरस्कार 2021 को प्राप्त किया है। इसने अपने समग्र प्रदर्शन के लिए लार्ज इंस्टीट्यूट कैटेगरी में ये पुरस्कार जीता है। बात करें National Academy of Agricultural Research Management की तो इसकी स्थापना 1976 में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर यानी कि Indian Council of Agricultural Research के द्वारा भारत में कृषि अनुसंधान और शिक्षा प्रबंधन से संबंधित मुद्दों के समाधान के लिए इसकी स्थापना की गई थी। तो इसने ये पुरस्कार जीता, ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताओ अभी July 2022 में किसने डिसिडेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड प्राप्त किया? तो आंसर होगा ओलेना जेलेंस्का। तो अभी हाल ही में यूक्रेन की ओर से यूक्रेन की पहली महिला ओलेना जेलेंस्की को डिसिडेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड दिया गया। ये जो पुरस्कार है ये यूक्रेन के लोगों को स्वतंत्रता के लिए उनकी साहसी संघर्ष और रशिया के आक्रामक युद्ध के खिलाफ उनकी पहचान के लिए दिया गया। आपको बता दूं ये पहली बार है जब ये पुरस्कार किसी विशिष्ट व्यक्ति को नहीं बल्कि यूक्रेन के सभी लोगों को दिया गया और उन सभी लोगों की ओर से ये किसने प्राप्त किया? ओलेना जेलेंस्की ने। अच्छा, यूक्रेन की एक और महिला का नाम आप याद रखना, हाँ, यूक्रेन की गणितज्ञ है वो, नाम है मैरिना वियाजोवस्का। अभी इन्होंने फील्ड मेडल 2022 जीता था। ये अवार्ड पाने वाली ये दूसरी महिला बनी थी। इसे आप जानते हो, गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं। एक अगर मैं आपसे पूछूं अभी वर्ल्ड फूड प्राइज 2022 का विश्व खाद्य पुरस्कार किसने जीता? सिंथिया रोसेन्सबेग ने। ये नासा की जलवायु अनुसंधान वैज्ञानिक हैं। और फ्रांसिस केरे, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी प्रित्जकर पुरस्कार 2022 जीतने वाले ये पहले अफ्रीकी जो बने थे। और ये जो पुरस्कार है ना, इसको वास्तुकला का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। ये पॉइंट भी ध्यान रखना, ये पूरा प्रश्न इंपॉर्टेंट है। बढ़ते आगे।
चलो बताओ, अभी हाल ही में किसे राष्ट्रीय भू विज्ञान पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा आनंद पी सिंह को। तो अभी हाल ही में आनंद पी सिंह को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय भू विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये जो पुरस्कार है ये केंद्रीय खान मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है और ये पुरस्कार टेरेस्ट्रियल ग्रेविटी डेटा का उपयोग करके दक्षिण भारतीय शील्ड, डेक्कन ज्वालामुखी प्रांत और राजमहल ट्रिप क्षेत्रों के टेक्टोनिक्स को समझने में उल्लेखनीय योगदान देने के लिए दिया गया है। अगर बात करें आनंद पी सिंह की तो ये C S I R N G R I यानी कि राष्ट्रीय भू भौतिकी अनुसंधान संस्थान जो कि हैदराबाद में है, उसमें एक भूवैज्ञानिक है। इतना ज़्यादा याद मत रखो, ये फालतू की चीज़ है। काम की बात यही है कि राष्ट्रीय भू विज्ञान पुरस्कार 2019 किसे मिला, तो आंसर होगा आनंद पी सिंह को। बाकी आप जानते हो अभी इकतीसवां जीडी बिरला पुरस्कार किसे मिला? नारायण प्रधान को। 2022 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार किसे मिला था? विनोद शर्मा को। और अभी सरस्वती सम्मान 2021 का मिला था रामदरश मिश्रा को, जो कि इकतीसवें नंबर का था, उनके कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूं के लिए। बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी हाल में किसे अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट एक्टर चुना गया? तो आंसर होगा अजय देवगन को। तो सिक्सटी एट्थ नंबर के नेशनल फिल्म अवार्ड्स हैं ये, जिनकी अभी घोषणा कर दी गई। ये पुरस्कार 2020 के लिए दिए गए हैं। अलग अलग कैटेगरीज है जो इंपॉर्टेंट है वो वो आप देख लो। जैसे कि बेस्ट एक्टर की कैटेगरी में दो को चुना गया है, एक तो अजय देवगन हो गए, तानाजी मूवी के लिए इनको चुना गया, और एक मलयाली फिल्म अभिनेता हैं सूर्या, उन्हें सूरराई पोट्रू मूवी के लिए चुना गया। वहीं अगर बेस्ट एक्ट्रेस की बात करेंगे तो अपर्णा बाला मुरली को चुना गया है सूरराई पोट्रू मूवी के लिए। वहीं बेस्ट हिंदी फिल्म रही है Tulsidas junior. Best feature film है सूरराई पोट्रू, ये एक तमिल फिल्म है। बेस्ट डायरेक्टर की बात करेंगे तो सच्चिदानंद के आर को चुना गया ए के अयप्पन कोशियम के लिए। अच्छा ये याद रखना, मोस्ट फ्रेंडली फिल्म स्टेट का अवार्ड किसे मिला? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश को, जबकि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को स्पेशल मेंशन अवार्ड मिला है। अच्छा, भारतीय सिनेमा की पहली एक्ट्रेस देविका रानी पर आधारित किश्वर देसाई की किताब है द लॉन्गेस्ट किस, उसको बेस्ट बुक ऑन सिनेमा का अवार्ड मिला। ये पॉइंट भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ, अभी हाल ही में वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 ये किसने जीता है? कौशिक राजशेखर ने। तो भारतीय मूल के प्रोफेसर हैं कौशिक राजशेखर, जिन्होंने वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2022 को जीत लिया। और ये राजशेखर ये ह्यूस्टन यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग के प्रोफेसर हैं। और ये पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? Global energy association.
आप जानते हो के पी कुमारन को, मलयालम फिल्म मेकर हैं, जिन्हें केरल का highest film award JC Daniel award मिला अभी। तनुजा नेसारी की बात करेंगे तो यूके पार्लियामेंट ने इन्हें आयुर्वेद रत्न अवार्ड से सम्मानित किया। और अभी यूनिसेफ ने जम्मू कश्मीर के आरजे उमर नेसार को इम्यूनाइजेशन चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया। आप बताओ अभी जो भारत है ये किस वर्ष तक कृषि में डीजल की जगह नवीकरणीय ऊर्जा रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करना शुरू कर देगा? क्या लक्ष्य रखा है 2024 का? याद रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी हाल ही में कौन सा राज्य वाहन ट्रैकिंग शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। तो अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने सार्वजनिक वाहनों में महिलाओं और बच्चों की सहायता व सुरक्षा के लिए vehicle location tracking device launch किया। इसमें होगा क्या? इसमें हर वाहन में सीट के पास में एक पैनिक बटन लगाया जाएगा और किसी भी तरह की विपरीत परिस्थिति या खतरे में सवारी जो होगी उस बटन को दबा करके सहायता पा सकेगी। मतलब जैसे इस बटन को दबाएंगे एक मैसेज आसपास के जो पुलिस थाने होंगे वहां पे पहुंच जाएगा और जल्दी वो उनकी मदद के लिए पहुंच सकेगी। और याद रखना ये डिवाइस लॉन्च करने वाला हिमाचल प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है। इसके अलावा एक इमरजेंसी नंबर भी जारी किया गया, कौन सा? 112। आप जानते हो भारत का पहला एलपीजी युक्त धुआं मुक्त राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। अभी नारी को नमन योजना शुरू किसने की थी? हिमाचल प्रदेश में, जिसमें क्या होगा, राज्य की महिलाएं वहां की जो सरकारी बसें होंगी उनको उसमें किराए में छूट मिलेगी 50% तक की। भारत, भारत का भी सोवा हर घर जल वाला जिला कौन सा बना? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश का चंबा जिला। और हर घर जल का लक्ष्य कब का है? 2024 का है। अभी हिमाचल प्रदेश ने ही single use plastic buy back योजना भी शुरू की है। आप जानते ही हो भारत में 1 जुलाई 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक पे बैन लगा दिया गया। ये सब याद रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, देश का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब ये कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा पटना में। तो अभी भारत में जलवायु परिवर्तन की चुनौती से लड़ने के लिए देश का पहला climate change learning lab Bihar की राजधानी पटना में खोला गया। और इसका उद्घाटन किसने किया? बिहार के वन, पर्यावरण व क्लाइमेट चेंज मंत्री नीरज कुमार सिंह ने। कहाँ पे? पटना चिड़ियाघर में। तो ये लैब जलवायु परिवर्तन के विभिन्न पहलुओं पर आम जनता को, विशेष करके स्कूली बच्चों को जागरूक करेगा। वैसे आपको बता दूं कि जलवायु परिवर्तन की समस्याओं को लेकर के वर्ष 2015 में पेरिस समझौता परियोजना के तहत देश के 4 राज्यों में हरियाणा, गुजरात, केरल और बिहार, यहाँ पे जलवायु परिवर्तन प्रयोगशाला की स्थापना की जानी थी, लेकिन सबसे पहले ये लैब बिहार के पटना में खुली है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना। इस क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब को यूरोपियन यूनियन और जर्मनी की एक संस्था है GIZ, उसके द्वारा स्थापित किया गया है। आप मुझे बताओ, अभी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 आया था, जिसको जर्मन वॉच ने जारी किया था, उसमें भारत 10वें स्थान पे था, याद रखना। पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे, तीसरे स्थान पे कोई भी देश नहीं है, चौथे स्थान पे डेनमार्क था। अच्छा, अभी global environment and climate action citizen award 2021 किसे मिला था? विरल देसाई को। ये गुजरात के ग्रीन मैन के नाम से मशहूर एक, ये गुजरात के ग्रीन मैन के नाम से मशहूर सूरत के उद्योगपति हैं विरल देसाई। और आपको याद हो तो नीति आयोग ने अभी कुछ समय पहले राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक state energy and climate index को जारी किया था। बड़े राज्यों में तो गुजरात टॉप पे था, छोटे पे गोवा और यूनियन टेरिटरीज में चंडीगढ़ टॉप पे था। तो ये सब याद रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, July 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले यात्री ड्रोन का अनावरण किया है, उसका नाम क्या है? तो आंसर होगा वरुण। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के पहले यात्री ड्रोन वरुण का अनावरण किया। अभी नई दिल्ली में आयोजित स्वावलंबन कार्यक्रम में प्रधानमंत्री के सामने इसका प्रदर्शन किया गया। अब पूरी तरह से परीक्षण के बाद युद्ध में पहली बार भारतीय नौसेना युद्ध पोतों पर इसका इस्तेमाल करेगी। इसके बाद ये इंसानों को ले जाने के लिए भी इस्तेमाल होगा। इसके बारे में आपको बता दूं, ये जो वरुण ड्रोन है ये एक बार में कितनी दूरी तक उड़ान भर सकता है? तो 25 किलोमीटर की इसकी रेंज है। कितने मिनट में पहुंचेगा? 25 से 33 मिनट तक का ये समय लेगा एक जगह से दूसरी जगह पर जाने में। कितना वजन ढो सकता है ये? 130 किलोग्राम का वजन उठा सकता है। और कितनी दूरी पे उड़ेगा जमीन से? 2 मीटर ऊपर उड़ेगा ये। इसे स्टार्टअप है सागर डिफेंस इंजीनियरिंग, उसके द्वारा तैयार किया गया है। तो ये आप ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, अभी हाल ही में देश का पहला हर घर जल प्रमाणित यानी कि सत्यापित यानी कि वेरीफाइड जिला कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा बुरहानपुर। तो मध्य प्रदेश का बुरहानपुर ये देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बन गया है। तो याद रखना, बुरहानपुर ये देश का पहला जिला है जहां सभी दो सौ चौवन गांवों के लोगों को नल के माध्यम से सुरक्षित पेयजल उपलब्ध है। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न अब मैं आप लोगों से पूछूंगा, उत्तर आप लोग देते हुए चलना। बताओ, हर घर जल वाला भी सोवा जिला कौन सा बना था? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश का चंबा जिला। और वैसे जल जीवन मिशन, इसका उद्देश्य क्या है? हर ग्रामीण घर में नल कनेक्शन करना। लक्ष्य रखा है 2024 तक का। हर घर जल वाला पहला राज्य कौन सा बना था? ये गोवा बना था। और वैसे जल जीवन मिशन की शुरुआत कब होती है? 15 अगस्त 2019 को। बताओ, वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। और 2022 में ही तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार अभी 2020 की घोषणा हुई थी, जिसमें उत्तर प्रदेश टॉप पे रहा था, ये भी याद रखना। अच्छा बताओ, चौबीसों घंटे सातों दिन नल से स्वच्छ जल देने वाला पहला शहर कौन सा बना? उड़ीसा का पुरी। अभी आपको याद होगा स्टॉकहोम जल पुरस्कार 2022 ये मिला है प्रोफेसर विल्फ्रेड बुट्सर को, और इसे नोबेल प्राइज ऑफ वाटर भी कहा जाता है।
अच्छा, अगर आपसे पूछे वाटर प्लस सर्टिफिकेट पाने वाला पहला शहर कौन सा बना, तो आंसर होगा इंदौर। और भारत का पहला जियो पार्क ये बना है मध्य प्रदेश के जबलपुर में, लम्हेटा गांव है वहां पे। और जबलपुर आप जानते हो यहाँ पे मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट भी है। और ये किस नदी के किनारे स्थित है? नर्मदा नदी के किनारे। चलो बताओ, भारत का पहला बायोमास आधारित जो हाइड्रोजन प्लांट है ये कहाँ पे खोला गया? खंडवा, मध्य प्रदेश में। और आप जानते ही हो धुआंधार जलप्रपात ये आपको कौन सी नदी पर मिलेगा? नर्मदा नदी पर मिलेगा। और ओमकारेश्वर बांध ये भी आपको मिलेगा नर्मदा नदी पर। बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, भारत के पहले मस्तिष्क स्वास्थ्य क्लिनिक का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो आंसर होगा बंगलुरु में। तो अभी कर्नाटक के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं के सुधाकर, उन्होंने बंगलुरु में भारत के पहले ब्रेन हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया। और याद रखना, जो क्रिकेटर हैं रॉबिन उथप्पा, वो इसके ब्रांड एम्बेसडर होंगे। अभी वर्ल्ड ब्रेन डे आपने मनाया था, कब? 22 जुलाई को। और वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे कब होता है? 8 जून को होता है। ये भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अभी बताइए, दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी केटू पर चढ़ने वाले पहले बांग्लादेशी कौन बने? तो आंसर होगा वसीफा नाजरीन। तो वासिफा नाजरीन ये बांग्लादेश की पहली पर्वतारोही बन गई है दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी यानी कि केटू पर चढ़ने वाली। इसकी हाइट कितनी है इस केटू पर्वत की? वसीफा नाजरीन की नहीं, तो इनकी इसकी हाइट है 8611 मीटर। ये माउंट एवरेस्ट के बाद दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। ये काराकोरम श्रेणी में आपको मिलेगी, काराकोरम रेंज में। इसे गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं। आपको स्कालजेंग रिग जिन का नाम याद है? अभी नेपाल की अन्नपूर्णा चोटी पर बिना ऑक्सीजन की सहायता के चढ़ने वाले पहले भारतीय पर्वतारोही बने थे, ये लद्दाख के हैं। और इसी तरह से बिना ऑक्सीजन की सहायता के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की पहली महिला पर्वतारोही कौन बनी थी? पियाली बिसाक बनी थी। कैंटन कूल का नाम भी याद होगा, ब्रिटिश पर्वतारोही है कैंटन कूल। ये 16 बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले विदेशी पर्वतारोही बन गए अभी। तो ये नाम भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताओ, July 2022 में देश के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो आंसर होगा द्रौपदी मुर्मू। तो अभी चौसठ साल की द्रौपदी मुर्मू ये देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति निर्वाचित हुई हैं। और साथ में ये भी आप कह सकते हो, ये अब तक की सबसे युवा राष्ट्रपति भी है और ये वो राष्ट्रपति हैं भारत की जिनका जन्म आज़ादी के बाद हुआ है। और हमने ये तो बता ही दिया कि देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति है, तो आदिवासी महिला है।
लेकिन अगर केवल महिलाओं में बात करोगे तो फिर ये दूसरे नंबर की। इनसे पहले कौन रह चुकी है महिला राष्ट्रपति? तो आंसर होगा प्रतिभा पाटिल। और ये कौन से नंबर के राष्ट्रपति बनी है? पंद्रहवें नंबर की बनी है। ये पॉइंट्स नोट करते जाना। द्रौपदी मुर्मू की अगर हम बात करते हैं तो देखो द्रौपदी मुर्मू के बारे में जो भी डिटेल्स एक्सप्लेनेशन है उसके लिए एक शॉर्ट ऑडियो मैंने बना दिया है। मुश्किल से एक या दो मिनट का वो ऑडियो होगा, उसको आप जरूर से सुनना अगर आपने नहीं सुना है तो। चाहे तो ये वीडियो देखने के बाद सुनना, आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा ऑडियो नाम से, क्योंकि अभी यहाँ पे मैं आपको वही पॉइंट बता रहा हूँ जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पॉइंट टू पॉइंट चीजें मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ज्यादा एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे नहीं दे रहा हूँ। वो या तो हम daily current affairs वाले में देते हैं या ज्यादा एक्सप्लेनेशन देना होता है वो एक्सप्लेनेशन में सारा आपको daily current affairs वाले में दे देता हूँ। यहाँ मेरा मकसद है वीकली या मंथली वाले में कि टू द पॉइंट में चीजें आपको बताऊं, क्योंकि यहाँ पे वीडियो बहुत लेंदी हो जाता है। अभी मैं क्या करता हूं, आपको प्रेसिडेंट से, राष्ट्रपति से जो भी संबंधित प्रश्न एग्जाम में कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, जो रिपीट हुए प्रश्न है वो आपको करा देता हूं, वो आपके लिए ज्यादा हेल्पफुल होंगे। द्रौपदी मुर्मू से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैं आपको बताई दिए, कौन से नंबर की है, पहली महिला है, दूसरी महिला है। बाकी और संबंधित प्रश्न देखो क्या बन सकते हैं एग्जाम में या क्या बने हैं एग्जाम में। जैसे कि एक बार पूछा गया था एग्जाम में कि भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है, तो आंसर होगा प्रेसिडेंट। भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसके निहित होती, किसमें निहित होती है, तो आंसर होगा प्रेसिडेंट। तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर प्रेसिडेंट होता है। भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए जो मिनिमम एज है वो कितनी होनी चाहिए, अच्छा प्रश्न है, पूछा गया एग्जाम में, 35 वर्ष है, मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है। अच्छा, एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए मैक्सिमम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है, कोई लिमिट नहीं है, कितनी बार भी हो जाओ। अच्छा, भारत के राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकते हैं, सबको पता है 12। एक बार एग्जाम में यह पूछा गया था कि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन कितने समय के लिए रह सकता है, तो आंसर होगा 3 साल। और पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ, 20 जुलाई 1951 को। भारत के राष्ट्रपति को पद व गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। और राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपते हैं, उपराष्ट्रपति को। तो ये कुछ संबंधित इनसे प्रश्न थे जो एग्जाम में रिपीट हुए, जो ज्यादा बार रिपीट हुए हैं, वैसे तो और भी कई सारे प्रश्न हैं, लेकिन जो कई बार रिपीट हुए वो मैं आपके सामने लेकर के आया, तो उनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे, चलो बताओ, अभी इटली के प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, नाम मारियो द्रागी। एक्चुअली में इटली की संसद में विश्वास प्रस्ताव के दौरान दूसरे बड़े सहयोगी दल ने इसमें भाग नहीं लिया। इसके बाद इटली के प्रधानमंत्री मारियो द्रागी ने राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिया। यहाँ के राष्ट्रपति कौन है, सर्गियो मैत्तरेला। इटली की कैपिटल होती है रोम, जहां पे आपको फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर मिलेगा। अच्छा, अभी इसराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने थे, यायर लेपिड। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री कौन बने थे, एंथनी अल्बनीज। और फ्रांस की दूसरी महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी, एलिजाबेथ बॉर्न बनी थी। तो ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे।
तो इस प्रश्न में आपको बताना है टाटा प्रोजेक्ट ने किसे अपना नया प्रबंध निदेशक बनाया, तो आंसर होगा विनायक पाई को। तो टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने विनायक पाई को अपना मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया। वे किनका स्थान लेंगे? विनायक देशपांडे का। आपको याद है भारत के अभी नए संसद भवन ये कौन बना रहा है? टाटा प्रोजेक्ट। और अभी रेलटेल के सीएमडी बने हैं संजय कुमार। अभी भारतीय विश्वविद्यालयों के संघ का अध्यक्ष बनाया गया था सुरंजन दास को। और साउथ सुडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन में फोर्स कमांडर बने थे मोहन सुब्रमण्यम। तो ये भी याद रखना। बढ़ते आगे। बताओ अभी किसे कुवैत के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा शेख मोहम्मद सबा अल सलेम को। तो शेख मोहम्मद सबा अल सलेम ये कुवैत के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं, याद रखना। कुवैत जिसकी कैपिटल कुवैत सिटी है, करेंसी है कुवैती दिनार। आपको याद है अभी ओपेक ने कुवैत के हातम अल घिस को नया सेक्रेटरी जनरल बनाया था। ओपेक जिसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। अब आप कहोगे कि हमने पढ़ा था अभी ओपेक के जो अभी तक सेक्रेटरी जनरल थे उनका निधन हो गया, उनका नाम क्या था फिर? उनका नाम था मोहम्मद बरकिंडो। आप जानते हो अभी यूनाइटेड अरब अमीरात के नए प्रेसिडेंट कौन बने? मोहम्मद बिन जायद अल नहयान। और सोमालिया के प्रेसिडेंट बने थे हसन शेख मोहम्मद। और सोमालिया के प्रधानमंत्री कौन बने थे? हमजा आब्दी बर्रे। याद रखना, ये बढ़ते आगे। चलो बताओ अभी ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के प्रबंध निदेशक कौन बन गए? तो आंसर होगा राजर्षि गुप्ता। तो याद रखना राजर्षि गुप्ता ये ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए। इन्होंने किनका स्थान लिया? आलोक गुप्ता का स्थान लिया। पहले ओएनजीसी की बात करते हैं। स्थापना होती है 1956 में, आपने कहा महारत्न कंपनी है। आप जानते होंगे, आपके मन में आ भी रहा होगा अभी इसकी पहली महिला निदेशक कौन बनी थी? अलका मित्तल। हमने कहा ये एक महारत्न कंपनी है। तो बताओ अभी वर्तमान में टोटल कितनी महारत्न कंपनियां हैं? याद रखना 11 हो चुकी हैं। 11वीं पिछले साल बनी थी कौन सी? Power finance corporation. अच्छा गुप्ता आ गया ना, गुप्ता। चलो कुछ इंपॉर्टेंट गुप्ताओं के बारे में आपको बताते हैं। जैसे कि gas authority of India limited, इसके चेयरमैन बने अभी Sandeep Kumar Gupta. Central board of direct tax के चेयरमैन बने Nitin Gupta. National investigation agency के डायरेक्टर जनरल बने दिनकर गुप्ता। अभी हमारे नए डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर उपचुनाव आयुक्त बने थे आर के गुप्ता। और रतन इंडिया पावर के मैनेजिंग डायरेक्टर बने ब्रजेश गुप्ता। गुप्ता कमाल कर रहे हैं भैया, क्या बात है। आप में से कौन कौन गुप्ता है जो अपने भाई बंधुओं के बारे में पढ़ रहे हैं? खुश तो बहुत होंगे आज। चलो बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में एफ आई एच ने किसे कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है? तो आंसर होगा सैफ अहमद। तो आप जानते हो अभी नरेंद्र बत्रा ने एफ आई के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष का पद भी छोड़ दिया और भारतीय ओलंपिक समिति की सदस्यता को भी छोड़ दिया। तो अब इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने मिस्र के सैफ अहमद को कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया है। कार्यवाहक अध्यक्ष का मतलब क्या हो गया, ये कुछ समय के लिए बने रहेंगे जब तक यहाँ पे कोई परमानेंट व्यक्ति ना आ जाए। और अगले चुनाव कब होंगे? 5 नवंबर को, तब तक ये इस पद पर बने रहेंगे। आप जानते हो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023 में होंगे कहाँ पे? उड़ीसा में। अभी केवीआईसी के चेयरमैन कौन बने? मनोज कुमार बने थे। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के एमडी सीईओ आशीष कुमार चौहान बने और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के एस एस मुंदड़ा बने थे, वो भी नाम याद रखना। अभी इंडियन वेटलिफ्टिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष बने थे 2022 के लिए, उनका नाम है मोहम्मद जलूद। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। ये भी नाम याद रखना। बढ़ते आगे। फिर बताओ अभी हाल ही में श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? तो आंसर होगा दिनेश गुणवर्धने। तो अभी दिनेश गुणवर्धने ये श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं, इनका नाम याद रखना। और छह बार के प्रधानमंत्री पद को संभालने वाले रानिल विक्रमसिंघे, इन्हें श्रीलंका का नया राष्ट्रपति बनाया गया है, इनका नाम भी याद रखना। श्रीलंका अभी काफी न्यूज में है तो ये दोनों नाम याद रखना। प्रधानमंत्री कौन? दिनेश गुणवर्धने और राष्ट्रपति कौन? रानिल विक्रमसिंघे। पहले ये प्रधानमंत्री बने थे लेकिन इस्तीफा दे दिया था। आजकल यही हो रहा है, यहाँ पे इस्तीफा दे रहे हैं फिर बन रहे हैं, फिर इस्तीफा दे रहे हैं फिर बन रहे हैं। अभी लेटेस्ट में ये हैं तो इनके नाम याद रखना। बाकी इसराइल के भी प्रधानमंत्री कौन बने थे? यायर लेपिड और अल्बानिया के प्रधानमंत्री बजराम बेगम बने थे, ये नाम भी याद रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताओ अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने एमएसपी व्यवस्था को मजबूत करने के लिए गठित समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया? तो आंसर होगा संजय अग्रवाल को। आपको याद होगा कृषि कानून के खिलाफ कृषि आंदोलन चला था, फिर सरकार ने उन तीन कृषि कानूनों को वापस लिया था और कहा था कि एमएसपी को लागू किया जाएगा। तो उसके लिए अभी एक समिति बनाई गई है जो एमएसपी को मजबूत करने के उपाय सुझाएगी। और किसकी अध्यक्षता में ये 26 मेंबर की समिति बनी है? तो पूर्व कृषि सचिव संजय अग्रवाल। और इस समिति का उद्देश्य बताया मैंने आपको, एमएसपी को असरदार और पारदर्शी तरीके से लागू करना। एमएसपी मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य। इसका मतलब क्या हो गया? अगर सरकार किसी वस्तु या किसी फसल के लिए एमएसपी डिसाइड कर देती है, तय कर देती है, तो फिर उस फसल का कितना भी उत्पादन हो जाए सरकार को उसे उस न्यूनतम कीमत पर तो खरीदना ही पड़ेगा। जैसे कि कई बार आप लोग देखते हो, एक प्याज वाला उदाहरण दिया था मैंने daily current affairs में, में कि कई बार क्या होता है, प्याज का उत्पादन कम हो जाता है तो उसकी मार्केट में डिमांड बहुत ज्यादा हो जाती है, तो वो सौ सौ रुपए किलो, डेढ़ डेढ़ सौ रुपए किलो भी बिकता है। लेकिन किसी वर्ष उत्पादन बहुत ज्यादा हो जाती है, डिमांड तो उतनी है, लेकिन सप्लाई बहुत ज़्यादा हो गई तो उसकी वैल्यू घट जाती है, एक एक रुपये किलो में बिक रहा होता है, तो किसान उसे बेचते नहीं है, गायों को खिला जाते हैं, रोड पे फेंक जाते हैं। तो उस केस में जब उत्पादन ज़्यादा हो जाता है, जब उसकी मार्केट में वैल्यू नहीं रहती है, तो फिर सरकार को उसे उस न्यूनतम कीमत पर तो खरीदना ही पड़ेगा जो सरकार ने उसकी तय की है, एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। यहाँ पे उसका फायदा हो गया, तो उसी के लिए है ये। अच्छा, आपको बता दूं, एमएसपी डिसाइड करने का काम है कृषि लागत और मूल्य आयोग का, और अभी इसके नए अध्यक्ष बने थे कुछ समय पहले, विजय पॉल उनका नाम है। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना, अगर आपसे पूछा जाए कि किस समिति ने एमएसपी को लागत मूल्य का डेढ़ गुना करने पर बल दिया, तो आंसर होगा स्वामीनाथन समिति। स्वामीनाथन वही है भारत में जिन्हें हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। अच्छा, मुझे बताओ, अभी जम्मू कश्मीर परिसीमन के लिए किस आयोग का गठन हुआ था? रंजना प्रकाश देसाई आयोग। और इसने जम्मू कश्मीर में कितनी सीट डिसाइड की? नब्बे। आप जानते हो पंजाब में प्रधानमंत्री जी की सुरक्षा में चूक हो गई थी, तो उसकी जांच के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने कौन सी समिति का गठन किया था? इंदु मल्होत्रा समिति। और नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर होती है? शिवरमन समिति। ध्यान रखना, ये सब बढ़ते आगे। चलो बताओ अभी किसे वोडाफोन आइडिया का नया सीईओ बनाया गया, तो आंसर होगा अक्षय मुंद्रा को। तो याद रखना, अक्षय मुंद्रा ये वोडाफोन आइडिया के नए सीईओ बन गए हैं। किनका स्थान लिया? रविंदर टक्कर का स्थान लिया। और मुंद्रा से एक और नाम याद आएगा आपको, एस एस मुंद्रा का नाम, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के एमडी सीईओ बने ये। बाकी अभी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के एमडी सीईओ कौन बने थे? आशीष कुमार चौहान और मनोज कुमार, ये केवीआईसी के चेयरमैन बने हैं, क्योंकि इनसे पहले कौन थे? विनय कुमार सक्सेना, वो तो दिल्ली के उपराज्यपाल बन गए। ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी हाल ही में विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 22 जुलाई को। तो हर साल 22 जुलाई को मल्टीपल स्क्लेरोसिस के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए ये वर्ल्ड ब्रेन डे के रूप में मनाया जाता है। थीम क्या है? Brain health for all. वैसे ब्रेन ट्यूमर डे कब मनाते हैं तो वो भी याद रखना 8 जून को मनाया जाता है। अच्छा, एक प्रश्न का उत्तर दो, ये प्रश्न काफी बार एग्जाम में रिपीट होता है, जनरल साइंस में पूछा जाता है ये प्रश्न कि ब्रेन का सबसे बड़ा हिस्सा कौन सा है, तो आंसर होगा सेरिब्रम। और अगर आपसे पूछा जाए ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है, तो आंसर होगा मस्तिष्क। ईईजी का मतलब होता है इलेक्ट्रो एनसेफलोग्राम, और एक ईसीजी भी होता है जो हृदय के लिए होता है, उसे कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो ये ध्यान रखना, बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय ध्वज अंगीकरण दिवस कब मनाया गया, तो आंसर होगा 22 जुलाई को। तो हर साल 22 जुलाई को भारतीय राष्ट्रीय तिरंगे को अपनाने के उपलक्ष्य में ये Indian national flag adoption day के रूप में मनाया जाता है। आप जानते हो हमारे राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? पिंगली वेंकैया ने।
और इसे 22 जुलाई 1947 1947 को भारतीय संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। पहला राष्ट्रीय ध्वज 7 अगस्त 1906 को कोलकाता के पारसी बागान स्क्वायर यानी कि ग्रीन पार्क में फहराया गया था। आपको पता ही हमारे राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग हैं, किसका क्या क्या महत्व है? तो जो ऊपर है केसरी रंग, वो शक्ति और साहस को दर्शाता है। बीच में जो सफेद है, जो धर्म चक्र के साथ है, वो शांति और सच्चाई को दर्शाता है। और नीचे जो हरा रंग है वो उर्वरता, विकास और शुभता को दर्शाता है। हमने कहा बीच में जो चक्र है यानी कि जो अशोक चक्र है उसमें कितनी तीलियां होती है बताओ? 24 तीली तीलियां होती है। आपको याद है अभी हर घर तिरंगा अभियान ये 13 से लेके 15 अगस्त तक चलेगा। इस अभियान में क्या है, अपने घरों से तिरंगा फहराकर इसमें आप शामिल हो सकते हैं। उद्देश्य यही है देशभक्ति की भावना को जागृत करना लोगों में। आप जानते हो जैसलमेर में लोंगेवाला में प्रदर्शित किया गया था विश्व का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज, ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। अच्छा बताओ, अभी राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 23 जुलाई को। तो हर साल 23 जुलाई को नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे के रूप में मनाया जाता है। इसे मनाने का उद्देश्य क्या है? लोगों को रेडियो के महत्व के बारे में बताना। और 23 जुलाई को ही क्यों? क्योंकि 23 जुलाई 1927 को एक प्राइवेट कंपनी थी, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी, उसके तहत बॉम्बे स्टेशन से देश में पहली बार रेडियो प्रसारण शुरू किया गया था। और 8 जून 1936 को, 36 को भारतीय राज्य प्रसारण सेवा ऑल इंडिया रेडियो बनी थी। आप जानते हो पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे भी होता है, वो 12 नवंबर को मनाया जाता है। चलो एक प्रश्न का उत्तर दो। अभी दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल रेडियो अक्ष ये कहाँ लॉन्च हुआ था? नागपुर में। और आप जानते हो वर्ल्ड रेडियो डे कब मनाया जाता है? 13 फरवरी को। इस दिन राष्ट्रीय महिला दिवस भी होता है, नेशनल वुमेन्स डे। और प्रसार भारती के भी नए सीईओ बने हैं, उनका नाम है मयंक कुमार। याद रखना नाम। बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, अभी आयकर दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 24 जुलाई को। हर साल 24 जुलाई को हम ये आयकर दिवस के रूप में मनाते हैं। कौन मनाता है वैसे? सीबीडीटी के द्वारा मनाया जाता है। पहली बार इसे 2010 में मनाया गया था। अच्छा, सीबीडीटी की बात है ना, तो सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बन गए? नितिन गुप्ता बन गए। ये नाम याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अब बताओ किस बैंक ने व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा ये शुरू की? तो आंसर होगा एसबीआई ने। तो अभी एसबीआई ने व्हाट्सएप बैंकिंग सर्विस को शुरू कर दिया है। तो ग्राहक और बैंक के बीच में कम्युनिकेशन को और मजबूत करने के लिए ये व्हाट्सएप सेवा इसने शुरू की है। तो ग्राहक को जो भी बैंकिंग सेवाएं चाहिए वो सभी व्हाट्सएप में उसको मिल जाएगी। फिर आपको बैंक की एप्लीकेशन खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ अभी वर्तमान में तो आपको बैलेंस की आप जानकारी ले सकते हो कि आपके बैंक के अकाउंट में कितने रुपए हैं, मिनी स्टेटमेंट निकालना चाहते हो, ये सब अभी आप यहाँ से निकाल पाओगे। आप जानते हो अभी श्रीनगर की जो डल झील है उसमें तैरते हुए एटीएम की शुरुआत करने वाला पहला बैंक यही था, एसबीआई बैंक। दिनेश कुमार खारा यहाँ के अध्यक्ष हैं। अभी पीएनबी के एमडीसीओ बने थे अतुल कुमार गोयल। और आईसीआईसीआई बैंक से याद है कैंपस पावर नाम से एक डिजिटल प्लेटफॉर्म इसने लॉन्च किया था। इसने एमएसएमईज के लिए open for all digital ecosystem भी लॉन्च किया था और इसके फिर से एमडीसीओ बन गए संदीप कुमार बख्शी। याद रखना नाम, बढ़ते आगे। चलो बताओ अभी हाल ही में सीबीडीटी और किस बैंक ने ऑनलाइन कर भुगतान सेवाओं की पेशकश करने के लिए आपस में समझौता किया? तो आंसर होगा फेडरल बैंक। तो अभी फेडरल बैंक ने ई फाइलिंग पोर्टल में करदाताओं को ई पे कर सुविधा के माध्यम से भुगतान करने में सहायता करने के लिए अभी सीबीडीटी के साथ समझौता किया। तो अब कोई भी डेबिट या क्रेडिट कार्ड से या यूपीआई से या नेट बैंकिंग या नगद से भी अपना कर का भुगतान यानी कि टैक्स पे कर सकता है। फेडरल बैंक की बात करें, इसका हेडक्वार्टर अलुवा केरल में है, सीईओ श्याम श्रीनिवासन है। आप जानते हो अभी यूरो मनी के द्वारा दूसरी बार विश्व का सर्वश्रेष्ठ एसएमई बैंक चुना गया था डीबीएस बैंक को। और अभी कोटक महिंद्रा बैंक या आईटी पोर्टल के साथ एकीकृत यानी कि इंटीग्रेट होने वाला पहला बैंक बना था। और इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करेंगे तो बच्चों के लिए एंजॉय नाम से स्नेक सेविंग अकाउंट लॉन्च किया था। ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। अब बताओ July 2022 में जारी नीति आयोग के नवाचार सूचकांक में कौन सा राज्य टॉप पर है? तो आंसर होगा कर्नाटक। तो अभी नीति आयोग ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021 को जारी किया। ये इस इंडेक्स का तीसरा संस्करण है, ध्यान रखना। और ये सूचकांक भारत में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के नवाचार प्रदर्शन का मूल्यांकन करता है। इसे तीन कैटेगरी में बांटा गया है। तो पहली कैटेगरी आपकी मेजर स्टेट्स की कैटेगरी, इसमें कर्नाटक टॉप पर है, लगातार तीसरे साल कर्नाटक इसमें टॉप पे बना हुआ है। सेकंड पे तेलंगाना है और तीसरे पे हरियाणा है। दूसरी कैटेगरी है उत्तर पूर्वी और पहाड़ी राज्य, north east and hill states की कैटेगरी, इसमें मणिपुर टॉप पर है। तीसरी है केंद्र शासित प्रदेश और शहरी राज्यों की कैटेगरी यानी कि union territories and city states में चंडीगढ़ टॉप पर है। इसमें ये तीसरा संस्करण है। पहला संस्करण इसका अक्टूबर 2019 में आया था, दूसरा जनवरी 2021 में और ये अभी 2022 में आया। नीति आयोग से दो प्रश्न आपको याद रखने हैं आपके Current Affairs के हैं कि इसके नए सीईओ कौन बन गए? परमेश्वरन अय्यर बन गए हैं अमिताभ कांत की जगह। वैसे आप जानते हो अमिताभ कांत अभी जी ट्वेंटी के लिए भारत के शेरपा बन गए हैं। अभी नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष भी बन गए डॉक्टर सुमन के बेरी, तो उनका नाम भी याद रखना। बढ़ते आगे बताओ अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वनिर्भर नारी योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा असम। तो अभी असम के जो मुख्यमंत्री है हेमंत बिस्वा शर्मा, उन्होंने स्वदेशी बुनकरों को सशक्त बनाने और वस्त्रों और हथकरघा विरासत के संरक्षण को सुनिश्चित करने के लिए स्वनिर्भर योजना शुरू की है। तो इसमें होगा क्या, राज्य सरकार एक वेब पोर्टल के माध्यम से सीधे स्वदेशी बुनकरों से हथकरघा वस्तुओं की खरीद करेगी। ये योजना राज्य में हथकरघा और वस्त्रों की विरासत को संरक्षित करने में मदद करेगी। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा, बताओ अभी किस राज्य ने बुनकरों के लिए नेकरा सम्मान योजना शुरू की थी? तो आंसर होगा कर्नाटक। और अभी किस राज्य ने बुनकरों के लिए बीमा कवरेज को बढ़ाने के लिए नेथन्ना बीमा योजना शुरू की थी? तो आंसर होगा तेलंगाना। एक डे भी है नेशनल हैंडलूम डे, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, वो भी याद रखना 7 अगस्त को मनाया जाता है। और असम से आपको एक नाम याद आएगा, चलो आप ही बताओ, अभी भारत का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क जो कि असम का 7वें नंबर का नेशनल पार्क है, उसका नाम क्या है? पढ़ते आगे। फिर बताइए एशिया कप 2022 का आयोजन ये कहाँ पे होगा? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो अभी बीसीसीआई के जो अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली, उन्होंने कहा वैसे तो 2022 में ये जो एशिया कप है ये श्रीलंका में ही होने वाले थे, पर आप जानते हो श्रीलंका आर्थिक और राजनीतिक संकट के चलते एशिया कप टी ट्वेंटी की मेजबानी करने की स्थिति में नहीं है, तो अब ये यूनाइटेड अरब अमीरात में होंगे। तो याद रखना है आपको क्या कि 2022 में ये जो एशिया कप है ये श्रीलंका नहीं यूनाइटेड अरब अमीरात में होंगे। अभी 27 अगस्त को शुरू होंगे जो कि 11 सितंबर तक चलेंगे। ये जो एशिया कप है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में होंगे, ध्यान रखना। पिछला वाला जो एशिया कप था वो भी यूनाइटेड अरब अमीरात में ही हुआ था 2018 में, जिसको भारत ने जीता था। चलो आप मुझे बताओ कि 2028 में जो समर ओलंपिक है वो कहाँ पे होंगे? लॉस एंजल्स यूएस में। और 2025 के जो वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप है वो कहाँ पे होंगे? टोक्यो जापान में होंगे। अभी वाले कहाँ हुए? 2022 वाले यूएस में, अमेरिका में। अच्छा, आप जानते हो अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो हुआ था वो भी यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था, जिसको ऑस्ट्रेलिया ने ही जीता था। और यूनाइटेड अरब अमीरात के मंगल मिशन का नाम क्या है? होप मिशन है। ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ अभी किस राज्य सरकार ने राज्य की अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन डॉलर तक लाने के लिए डेलॉइट इंडिया को एक सलाहकार के रूप में नियुक्त करने का निर्णय लिया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य की अर्थव्यवस्था को एक ट्रिलियन डॉलर के स्तर पर लाने की योजना का सुझाव देने के लिए डेलॉइट इंडिया को एक सलाहकार के रूप में नियुक्त करने का निर्णय लिया। आपको बता दूं 238.8 बिलियन डॉलर के सकल राज्य घरेलू उत्पाद ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट के साथ वर्तमान में उत्तर प्रदेश भारत की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। और डेलॉइट ये एक अंतर्राष्ट्रीय पेशेवर सेवा नेटवर्क है जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको लंदन में। बढ़ते आगे।
चलो बताओ, अभी हाल ही में नैस्कॉम फाउंडेशन ने ग्रामीण महिला उद्यमियों की सहायता के लिए किस पहल के तहत कॉल सेंटर शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा डीजी वाणी। तो अभी नैस्कॉम फाउंडेशन ने गूगल के साथ मिलकर के डीजी वाणी पहल के तहत दो कॉल सेंटर शुरू करने की घोषणा की है। तो डीजी वाणी ये एक ऐसा स्थान होगा जहां ग्रामीण महिला उद्यमी कॉल कर सकेंगी और अपने व्यवसाय को बढ़ाने में मदद करने के लिए जानकारी प्राप्त कर सकेंगी। और ये दो कॉल सेंटर खुलेंगे कहाँ पे? नई दिल्ली और लखनऊ में। नैस्कॉम मतलब होता है national association of software and services companies, और इसके अभी नए चेयरमैन बने थे कृष्णन रामानुजम नाम है। नैस्कॉम के पहले अध्यक्ष का नाम भी याद रखो क्योंकि इनका नाम न्यूज में था, हरीश मेहता। न्यूज में क्यों था इनका नाम? इन्होंने बुक लिखी है अभी, द मैवरिक इफेक्ट। और ये डीजी वाणी आप पढ़ रहे हो, एक डीजी जोन भी आपने सुना होगा। एलआईसी ने ऑनलाइन पॉलिसी को बेचने के लिए मुंबई में मुंबई में डीजी जोन का उद्घाटन किया था। ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। बताओ अभी हाल ही में द रेजिलिएंट एंटरप्रेन्योर नाम की बुक को किसने लिखा? तो आंसर होगा धृति शाह ने। तो धृति शाह ने इस बुक को लिखा है जिसका नाम है द रेजिलिएंट एंटरप्रेन्योर. इस बुक में उन उद्यमियों के इंटरव्यूज हैं जिन्होंने चुनौतियों का सामना किया और अपने स्टार्टअप्स को सफलतापूर्वक आगे बढ़ाया। धृति शाह ये C to C organisation development limited में एसोसिएट डायरेक्टर हैं। आप जानते हो जे जे सिंह, अभी इन्होंने एक बुक लिखी है द मैकमोहन लाइन, इसको अभी लॉन्च किया था हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर ने। राजेश तलवार ने अभी एक बुक लिखी है the boy who wrote a constitution नाम से, और डॉक्टर थॉमस मैथ्यू रतन टाटा जी की इन्होंने जीवन, जीवनी लिखी है जिसका नाम है Ratan and Tata the authorised biography. ये नाम भी याद रखना, पढ़ते आगे। अच्छा बताओ, July 2022 में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहां पर अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद की भव्य प्रतिमा स्थापित करने की घोषणा की? तो आंसर होगा भोपाल में। तो अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद, इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के भाबरा गांव में 23 July 1906 को। तो अभी मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद की 116वीं जयंती पर भोपाल में आयोजित पहली राज्य स्तरीय युवा महापंचायत के उद्घाटन समारोह में ये घोषणा की कि भोपाल में अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद जी की भव्य प्रतिमा स्थापित की जाएगी और इस प्रतिमा की नींव में आजाद की जन्मस्थली भाबरा से लाई गई मिट्टी का उपयोग किया जाएगा। मतलब इस प्रतिमा स्थल को युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत के रूप में विकसित किया जाएगा। अब दो तीन प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा। Statue of knowledge B R Ambedkar ji की है, ये कहाँ पे स्थापित की गई? अभी मोदी जी ने संत रामानुजाचार्य जी की दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची बैठी हुई स्टेचू का अनावरण किया था, कहाँ पे किया था? 216 फीट ऊंची वो थी। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी ये कहाँ पर है और उसकी हाइट कितनी है? बाकी बायोमास हाइड्रोजन प्लांट ये आपको मिलेगा खंडवा मध्य प्रदेश में, बायो सीएनजी प्लांट इंदौर में मिलेगा, और अभी पहला जियो पार्क ये मध्य प्रदेश के लम्हेटा गांव में स्थापित किया गया, याद रखना पड़ता। तो गाइज इसी के साथ जुलाई का ये फोर्थ वाले वीक का पहला वाला पार्ट आपका खत्म हो गया। कौन कौन से दिन कवर कर लिए? 22 जुलाई, 23 जुलाई, 24, 25 और 26 जुलाई, 5 दिन इसमें कवर हो गए। और गाइज इनकी क्विज ज़रूर लगा लेना, टेस्ट ज़रूर लगा लेना, आपको याद रहना ज़रूरी है, पढ़ तो लिया। और लाइक नहीं करा तो लाइक कर देना और शेयर ज़रूर कर देना। Thank you.